लो बना लो पोर्टफोलियो 2023 से 2025 के लिए। जी दोस्तों, लो बना लो पोर्टफोलियो 2023 से 2025 के लिए, तीन साल के लिए। डिफेंस सेक्टर के ये तीन स्टॉक के बाद जो स्टॉक हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में, आप इसका बना लीजिए, पोर्टफोलियो बना लीजिए, लंबे समय के लिए माइंड में फिट कर लीजिए। आने वाले तीन साल बाद 2025 के बाद आपको ये जितने भी स्टॉक्स हम आपको इसको B E M L limited, Mazagon Dock Ship Builders and Hindustan Aeronautics Limited के बाद जितने भी स्टॉक आपको मैं दिखा बताने वाला हूँ, अगर आपके पास है तो किसी के झांसे में नहीं आना, एक भी स्टॉक बेचना नहीं। Intraday Tech Mumbai M B A B K Singh दो साल से इन तीन तीन जो स्टॉक दिख रहा है इसमें से एक स्टॉक जो हिंदुस्तान सबसे ऊपर जो आपको दिख रहा है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, ये तेजस मिसाइल भारत के आत्मनिर्भर भारत में सबसे बड़ा योगदान है डिफेंस सेक्टर के लिए। और तेजस मिसाइल जो बन रहा है पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल है। हम तो कर ही रहे हैं अपनी तेजस के द्वारा, और एक्सपोर्ट के लिए भी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का योगदान आत्मनिर्भर भारत, जो भारत सरकार का जो मिशन है सेल्फ डिफेंस, और सेल्फ डिफेंस तभी आती है जब सेल्फ कॉन्फिडेंस रहता है। तो भारत के प्रधानमंत्री की सेल्फ कॉन्फिडेंस हाई है और जो प्लानिंग करते हैं हंड्रेड परसेंट वो अचीव भी करते हैं, और इसी को लेके पूरी दुनिया उनको नतमस्तक है। चलिए, मोदी जी के सपनों को पूरा करने के लिए जितनी भी कंपनियां ये आप देख रहे हैं लगे हुए हैं। और ये भी मैं बता दूं कि ये स्टॉक जो है इन तीन स्टॉक के बाद जो मैं आपको नेक्स्ट तीन स्टॉक जो आपको दिख रहा है, ये देश की शान आन बान है भारत डायनेमिक। और ये भारत डायनेमिक अब जो समझिए कि ये बहुत बड़ा तूफान रैली करने वाला है, क्योंकि भारत डायनेमिक के साथ मिलकर टाटा ग्रुप की एक कंपनी और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड मिलकर 75 एयरबेस की जो इंफ्रास्ट्रक्चर में काम कर रहे हैं मिलकर, ये बहुत बड़ी प्राइस के रूप में आप देख सकते हैं इसको। Bharat Dynamic, Paras Defence and Space Aero Limiteds, ये भी डिफेंस सेक्टर का स्टॉक है जो आपको इसी साल आईपीओ आया था। भारत फोर्ज, और ये भारत फोर्ज की बात करते हैं तो इसमें हम आपको कुछ ऐसे स्टॉक्स की बात करते हैं जिसमें आपको Bharat Forge, R K Forgings, M M Forgings and B Sona B L W Persistence Forgings Limited, ये चारों फॉर्गिंग्स जो है आपको अपने रडार पे ज़रूर रखना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। डिफेंस सेक्टर के ये जो पहले आपको नाम हम ले चुके हैं, Bharat Electronics Limited, Cochin Shipyard and Astra Microwave Products Limited, ये सभी स्टॉक्स आपको अपने 2023 से 2025 तक के लिए तीन साल के लिए बना लो पोर्टफोलियो और बन जाओ तीन साल में आप शहंशाह पैसे की बारिश। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। सभी दोस्तों को ढेर सारी शुभकामनाएं क्रिसमस की, और 2023 की आने से पहले ही आपको एडवांस में आपको और आपके परिवार को, सभी दोस्तों को हृदय से बहुत बहुत स्वागत है।